पंजाब की Nabha जेल से फरार खालिस्तानी समर्थक Harminder Singh मिंटू को दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है. Harminder Singh पांच कैदियों के साथ कल जेल से फरार हो गया था. बताया जा रहा है कि दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन से हरमिंदर को गिरफ्तार किया है. गिरफ्तारी के बाद हरमिंदर को कहां रखा गया है इसकी कोई जानकारी नहीं मिल पाई है. आपको बता दें कि जेल से भागा कैदी हरमिंदर मिंटू खालिस्तान लिबरेशन फोर्स का चीफ था. मिंटू को पंजाब पुलिस ने दो हज़ार चौदह में दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से गिरफ्तार किया था. Harminder Singh मिंटू पर दो हज़ार आठ में सिरसा के डेरा सच्चा सौदा प्रमुख गुरमीत राम रहीम पर हमले का आरोप है. साथ ही मिंटू पर दो हज़ार दस में हलवारा एयरफोर्स स्टेशन से विस्फोटक लूटने का भी आरोप है. वो पंजाब में शिवसेना के तीन नेताओं की हत्या की साजिश रचने के केस में भी आरोपी है. साथ ही ये आरोप है कि हरमिंदर भारत में आतंकी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी I S I से ट्रेनिंग ले चुका है. सुरक्षा एजेंसियों के मुताबिक I S I Mintu को पैसों और हथियार से मदद करती है. आपको बता दें कि इससे पहले कल पुलिस ने वारदात के कथित मास्टरमाइंड परमिंदर सिंह को उत्तर प्रदेश के शामली जिले के कैराना से गिरफ्तार किया था. परमिंदर के पास से काफी मात्रा में हथियार भी बरामद हुआ था. पुलिस के मुताबिक परमिंदर के खिलाफ पहले से कई केस दर्ज है. पुलिस अब उससे पूछताछ कर उसके बाकी साथियों और उनके ठिकानों का पता करने में जुटी है. आपको बता दें कि रविवार की सुबह करीब दस बंदूकधारी Nabha जेल पर हमला कर खालिस्तान लिबरेशन फोर्स के सरगना Harminder Singh मिंटू और पांच अन्य अपराधियों को भगा ले गए थे. इस हमले में दो पुलिस वाले घायल हो गए थे. वहीं गृह मंत्रालय ने अब पंजाब सरकार से इस संबंध में रिपोर्ट मांगी है. तो दिल्ली और पंजाब पुलिस की संयुक्त कार्रवाई के तहत के एल एफ चीफ को गिरफ्तार कर लिया गया है. हालांकि अभी भी पांच कैदी फरार है. पुलिस को उम्मीद है कि Harminder Singh मिंटू की गिरफ्तारी के बाद अब अन्य आरोपियों की गिरफ्तारी भी जल्द हो जाएगी. देखते रहिए D B live.